इस वक्त किसान आंदोलन से जुड़ी बड़ी खबर सामने आई है। किसान संगठनों ने MSP पर दिए गए सरकार के प्रस्ताव को खारिज कर दिया है। संयुक्त किसान मोर्चा के बाद किसान मजदूर संघर्ष समिति ने भी इस प्रस्ताव को अस्वीकार किया है। आपको बता दें कि कल शंभू बॉर्डर पर किसान नेताओं की अहम बैठक हुई। बैठक में आंदोलन से जुड़े सभी संगठनों ने केंद्र सरकार के प्रस्ताव को अस्वीकार किया है। किसान नेता जगजीत सिंह डल्लेवाल ने कहा है कि सरकार की नीयत में खोट है। किसानों की मांग है कि सरकार 23 फसलों पर MSP का फॉर्मूला तय करे। डल्लेवाल ने कहा है कि सरकार के प्रस्ताव में किसी तरह की स्पष्टता नहीं है। किसान संगठनों ने अब फिर से 21 फरवरी को दिल्ली कूच करने का ऐलान कर दिया है। वहीं दूसरी तरफ किसान आंदोलन को देखते हुए चंडीगढ़ में इंटरनेट पर पाबंदी और बढ़ा दी गई है। अब 20 फरवरी रात 12 बजे तक इंटरनेट पर पाबंदी रहेगी। इसी बीच डल्लेवाल ने यह भी कहा है कि वो 21 फरवरी को सुबह 11 बजे दिल्ली के लिए प्रस्थान करेंगे। इससे पहले संयुक्त किसान मोर्चा ने भी सरकार के उस प्रस्ताव को ठुकरा दिया है, जिसमें रविवार की बैठक में पांच फसलों पर पांच साल के लिए MSP पर खरीद की बात कही गई थी। किसान संगठनों और सरकार के बीच रविवार की बैठक में किसानों को ये प्रस्ताव दिया गया था कि सरकार पाँच साल के लिए पांच प्रमुख फसलों की खरीद MSP पर करेगी। इसके बाद किसान संगठनों ने 21 फरवरी को 11 बजे तक आंदोलन रोकने की बात कही थी, लेकिन अब संयुक्त किसान मोर्चा ने साफ कर दिया है कि MSP के गारंटी कानून से कम उसे कुछ भी नहीं चाहिए। इस तरह संयुक्त किसान मोर्चा ने सरकार के प्रस्ताव को ठुकरा दिया है और उन्होंने कहा है कि 21 और 22 फरवरी को होने वाली एनसीसी और एसकेएम की आम सभा में स्थिति का जायजा लिया जाएगा और सभी मांगें पूरी होने तक संघर्ष को तेज करने के लिए भविष्य की कार्य योजना बनाई जाएगी। Bureau report, market times TV.